नमस्ते दोस्तों। खून की नसों में जब भी कोई टाइट ब्लॉक आता है, मतलब 70 या 80% के बियॉन्ड ब्लॉक आता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए तीन मेजर मोडालिटीज होती हैं, तीन मेजर थेरेपीज होती हैं। या तो आप केवल दवाइयाँ दो, मेडिकल मैनेजमेंट करो। दूसरा होता है कि आप स्टेंट लगाओ उसमें। अब स्टेंट के साथ यूजुअली दवाई भी साथ में जाती है ऑफकोर्स। पर तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता है is bypass surgery. Now bypass surgery के साथ भी यूजुअली दवाई लाइफ लॉन्ग रखनी होती है, but bypass surgery is considered as the gold standard treatment, जिसकी बेसिस पे बाकी सारे ट्रीटमेंट्स कंपेयर होते हैं। अगर कोई मार्केट में नया स्टेंट आया है तो बेंचमार्क बाईपास को रखा जाता है। पर क्या आपको पता है बाईपास में भी कई अलग-अलग तरीके से बाईपास होते हैं और उसमें गोल्ड स्टैंडर्ड बेस्ट बाईपास कौन सा होता है? Today we'll talk about that, and if you're interested in this topic, please like and subscribe to my channel. शायद आप जानते हो मैं डॉक्टर महेश वाधवानी हूँ। I am founder of a site called as W W W dot cardiac second opinion dot com and I am a surgeon myself. So आप जो आज टॉपिक सुन रहे हैं ये मेरे दिल से निकल रहा है। इट इज़ लाइक, uh, एक हार्ट सर्जन का सबसे फेवरेट ऑपरेशन यही होता है। पर मैं ऐसा सर्जन हूँ जो कोशिश ये करता है कि पेशेंट को सर्जरी से जितना हो सके बचा के रखे। Surgery should always be the last resort. Surgery should not be कि भाई पेशेंट आया है तो आप उसको बस ज़बरदस्ती सर्जरी कर दो। So the topic we are talking about today is called as total arterial bypass. Now total arterial bypass का मतलब क्या है? तो अधिकतर लोगों को आपको पता होगा कि जब हम बाईपास करते हैं तो उसमें नसों से नसें जोड़ते हैं, नसें अंदर से साफ नहीं करते हैं। या यू हर्ड मी राइट, अधिकतर मरीजों को और उनके रिलेटिव्स को यूजुअली लगता है कि बाईपास के दौरान अंदर से नसें साफ कर दी जाती है या ब्लॉक निकाल दिया जाता है। सो ब्लॉक नहीं निकाला जाता है। बेसिकली एक नस जिसमें कहीं ब्लॉक आया है उसके पहले और उसके बाद में नस जोड़ दी जाती है ताकि एक बाईपास क्रिएट हो जाए, इसीलिए इसका नाम bypass surgery है। सो, जो शुरू शुरू में बाईपास होते थे वो वेन्स से बनते थे, मतलब पैर में से नस निकाली और पैर में से नस निकाल के दिल को दे दी, तो उनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे नहीं थे। सो ओवर टाइम ये रियलाइज़ किया गया कि देखिए भगवान ने हाई ब्लड प्रेशर को हैंडल करने वाली जो नसें हमारे शरीर में दी हैं वो हैं आर्टरीज, धमनी। तो जो धमनियों के चलते फ्लो होता है वो बाईपास बहुत लंबा चलता है, पोटेंशियली लाइफ लॉन्ग भी चलता है। तो आज का स्टैंडर्ड जो बाईपास है that is like left internal mammary artery, जो कि छाती के अंदर से निकाली जाती है, और उस छाती के अंदर से निकाली हुई नस को जब आप ब्लॉक के बाद में अपनी L A D, left anterior descending artery, जो मेन नस होती है दिल की, 60 से 65% खून ले जाती है, उसके साथ जब आप जोड़ देते हो, that's where this flow becomes a lifeline of the patient for rest of the life.
अब here I can tell you for sure कि एक बाईपास सर्जन का जो काम होता है, it is like a artist work. This is where science meets art. अब बाईपास करना है साइंटिफिक रीज़न, बाकी जो अंदर एक मिलीमीटर या डेढ़ मिलीमीटर की नस में पंद्रह टाके लगा के आपको पंद्रह स्टिचेस लगा के जब आप उसको फ्लो को कनेक्ट करते हो और इस तरीके से कनेक्ट करते हो कि उसमें कोई ब्लॉक ना आए, कोई किंकिंग ना आए, नस बहुत अच्छे से फ्लो करो, this is truly a piece of art. So artery को आर्टरी से कनेक्ट करते समय पे स्टिचेस लगाए जाते हैं और वो स्टिचेस होते हैं seven O eight O. Eight O मतलब आपको अपनी नंगी आंखों से दिखेगा भी नहीं वो, जब तक हम मैग्निफिकेशन नहीं पहने, which like incidentally I wear five X का मैग्निफिकेशन, उस मैग्निफिकेशन के बगैर आप वो सूचर देख भी नहीं सकते हो, आपको टाका दिखता भी नहीं है। और इतने पतले टाकों से जब आप नस को नस से जोड़ते हो, that's where the skill of a surgeon comes into picture. So एक आर्टरी लगाना is the standard right now, बाकी वेन्स लगाई जाती हैं बिकॉज बाकी नसें बहुत इंपॉर्टेंट उतनी नहीं होती हैं, उनका जो फ्लो होता है बीस परसेंट के आसपास होता है। सो मेन नस हमारी साठ पैंसठ परसेंट फ्लो ले जाती है, जो सेकंड आर्टरी है हमारी वो पंद्रह से बीस परसेंट फ्लो रखती है और तीसरी भी पंद्रह से बीस परसेंट फ्लो ही रखती है। तो ऐसे में बाकी दो आर्टरीज को वेन लगाने का चलन चला आ रहा है और यही स्टैंडर्ड बाईपास है जिसको गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता था। But in recent times, in last twenty thirty years, Uh, more and more arterial bypasses are being done, and now the thought process is कि जितना भी है आप आर्टरी से ही आर्टरी जोड़ो वो बेस्ट है। नाउ आर्टरीज भगवान ने हमें इतनी एक्स्ट्रा तो दी नहीं हुई है कि हम कहीं से भी आर्टरीज निकालते रहें। So that's where comes the picture और that's where the science is where you make most of the arteries given to you, and जहाँ भी टाइट ब्लॉक्स हो, सो टोटल आर्टेरियल बाईपास में जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कि the block has to be very tight. अगर आप बहुत टाइट ब्लॉक में नहीं करोगे और आर्टरी को आर्टरी से जोड़ोगे तो जब भी आर्टरी आप लगाते हो फर्स्ट डे और second day of the surgery में आर्टरी बहुत अच्छे से फ्लो नहीं करती है और ऐसे समय पे हार्ट अटैक उल्टा आ सकता है अगर बहुत ही स्किल्ड सर्जन ने नहीं लगाया या फिर गलत तरीके के वेसल में लगाया जिसमें ब्लॉक बहुत टाइट नहीं उसमें आपने लगा दिया तो it can create a big problem. That's why we say that bypass surgery, particularly total arterial bypass surgery, जिसमें सारी आर्टरीज आप यूज कर रहे हो, is something which a very senior surgeon only can do viably. Uh, otherwise, uh, जो नए सर्जन्स हैं, यंग सर्जन्स हैं, उनको उसमें डिफिकल्टी भी होती है। सो, अमूमन टोटल आर्टेरियल बाईपास सर्जन करने वाले को कम से कम आठ दस साल का तो एक्सपीरियंस होता है when he actually starts doing after his degree. Eight to ten years is a standard time जो टोटल आर्टेरियल बाईपास अधिकतर लोग करते हैं। कुछ कुछ गिफ्टेड सर्जन तीन या चार साल में भी करते हैं। In fact I myself started within three to four years when I started doing total arterial bypasses. पर फिर भी या एक standard average is 10 years. So now ऐसे सर्जन्स uh, जो कि टोटल आर्टेरियल बाईपास करते हैं उसमें हर सर्जन का अपना अपना अलग प्रेफरेंस होता है। So there is no single rule कि which type of total arterial bypass is better than other, but ये डेफिनेट है कि जितनी आप आर्टरीज लगाते हो, एक से जब दो आर्टरीज लगाओ तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी आप पेशेंट की बढ़ा रहे हो। So mind you, in whole of science life expectancy and symptom relief, अगर ये दोनों चीज़ें देखें तो it is only with a bypass surgery that we can conclusively say that life expectancy of the patient increases as well as the symptom relief also improves. And जब एक की बजाय दो आर्टरीज लगे तो इंक्रीमेंटल बेनिफिट इज देयर। दो से तीन का बेनिफिट अभी तक प्रूवन नहीं है, बट इट इज हाइपोथेटाइज कि अगर आप सब आर्टरीज लगाओगे in tight vessels it will be better only. So इस बाईपास के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए and this bypass is very useful for the people who are below 60 years. अब ऐसे भी पेशेंट्स होते हैं जो कि 60 प्लस हैं और टोटल आर्टेरियल डिमांड करते हैं, तो इट्स नॉट नेसेसरी कि देखिए जो बाईपास है एक एवरेज बाईपास भी 15-20 साल चलता है, तो 60 के बियॉन्ड में आर्टरीज का यूज़ करने में थोड़ा वूंड इन्फेक्शन का चांस होता है, वूंड डेहिसेंस का चांस होता है, उसके लिए it's not a strictly mandatory for people above 60। In general the thumb rule should be ऐसा व्यक्ति जो कि 15-20 साल जीने वाला है उसके लिए standard bypass also is good enough, but जो 15-20 साल से ज़्यादा जीने वाला है, मतलब कोई भी 40 साल का 35 साल का पर्सन, उसके लिए total arterial bypass is a must, particularly if the vessels are suitable. Diabetics, particularly poorly control diabetics में भी टोटल आर्टेरियल बाईपास बहुत मुश्किल हो जाता है, बिकॉज जब दो आर्टरीज आप चेस्ट से निकालते हो तो चेस्ट की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। या फिर ऐसे पर्सन जो पहले ही स्मोकिंग नहीं छोड़ूंगा बोल रहे हैं, या ऐसे पर्सन जो कि बहुत ही कंप्लायंट नहीं है, लगता है कि दवाई नहीं लेंगे या फिर फॉलो नहीं करेंगे, ऐसे पेशेंट्स में तो definitely total arterial bypass helps in a big way, क्योंकि आर्टरी आर्टरी से जुड़ गई और पहले छः हफ्ते निकाल दिए उसने, तो उसके बाद में उसमें नई प्रॉब्लम आने का चांसेस बहुत कम होता है। So I know many of my patients who got a bypass done, they come and proudly say, sir हमने तो दवाई तीन साल से छोड़ दी थी, एंड वो उनको हाथ जोड़ के कहता हूँ भाई देखो don't test my bypasses, please दवाई लेते रहो, दवाई लेते रहना ज़रूरी है। But that sort of thing is only possible with total arterial bypasses. So आपके नॉलेज के लिए या आपके फ्यूचर के लिए जो टाइप ऑफ बाईपासेस होते हैं total arterial, they are like इधर a pedicled LIMA RIMA Y bypasses, या फिर RIMA and LIMA directly being used on the coronary, sir right internal mammary artery onto the LAD and the left internal mammary artery into the LCX, या फिर वाई बना के भी उसे करते हैं। अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन होती है, उसमें टेक्निकली डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, बट अगर आपकी नसों में दो या उससे ज़्यादा टाइट ब्लॉक्स है तो अपने सर्जन से टोटल आर्टेरियल के बारे में ज़रूर पूछें। ये अवेयरनेस वीडियो है आपको अवेयर बनाने के लिए, particularly if the person is younger than 60 and is not a diabetic. Thank you very much.